असे ही बैठे बैठे एक वाक्या याद आ गया और मैंने सुचा क्यों आप लोगों के साथ वो वाक्या शेयर किया जाए सशेकाल नमशकार अदाब दोस्तों मैं हूँ आपका मनी कुलार स्वागत करता हूँ आपका मेरी चैनल पे आप लोगों ने सिटीज के अंदर बहुत सारी गायें को गोमते हुए देखा होगा जो पूरा दिन गर से निकलती हैं उनको छोड़ दिया जाता है बाहर से जो भी फुरूट के पत्ते फुरूट या कुछ भी गिरा पड़ा हो शेहर में से खाती थी खाती हैं और उसके मालक उनको अपने घर पे रख लेते हैं सुवा फिर ऐसे ही निकल जाती हैं बहुत समय पहले गाओं में भी लोग ऐसा करते थे जिन लोगों के पास बहुत सारे पशू होते थे गाये होती थी वो घाओं को छोड़ देते थे ऐसे वह जंगल में चरने के लिए चले जाती थ जब शाम होती थी तो अपने आप वह अपस गर पे आ जाती थी तो उनका जो प्रसेस होता है मतलब दूद निकालना वो गाम होता था एक बार की बात है कि कुछ एक किसान की कुछ गाएं जंगल में चुगने के लिए गई हुई हैं और वहां पे गय जब शाम हुई तो सारी गाएं जतनी भी थी वो बापस घर को आ गई लेकिन एक गाह जो है वो जंगल में रह गई और उसके पीछे शेर पड़ गया सुखी और शेर कि जाएं चौन के पीछे लगा हुआ है और गाएं आगे आगे भागी जा रही है मृगी जा रही हैं ऐसा भागते भागते बहुते बहुते हैं। रास्ते में एक तलाब शपड़ी या मतलब होता है जिसमें गारा हो गंदगी और उसके अंदर गाएं शलांग लगाती है और गाएं उसके अंदर फसी और उतनी स्पीड से पीछे छेर भागा आ रहा है। और भागता आता आता है वो भी शलांग लगाता है और वो भी उसी गार में फसी आता है मतलब और गाएं जो है गाएं शेर से दो कदम पीछे और शेर शेर ने शलांग इतनी जोर से लगाई कि वो गाह से भी मतलब एक मीटर आगे शिलांग गई और वो भी गाले में फस गया अभी दोनों गाएं भी फसी पड़ी है और शेर भी फसा पड़ा और फसी फसी गाएं पुस्क्रा रही है हस रही है शेर की और देखे कि अब शेर ने हलका सा पीछी को टर्न करके देखा गाएं हस रही है और शेर उसको पूछता है विए गाह ऐसा क्या हो गया तु तू हस क्यू रही है फसी तू भी है फसा मैं भी डेकिन तू हस क्यू रही तो पता क्या गाहां क्या जवाव देती है गाहां बोलती है कि मैं आती हूं डेली जंगल में चरने के लिए मेरे साथ और भी 19-20 गाएं होती हैं हम लोग शाम को वापर चले जाते हैं आज मेरे पीछे तू लग गया और मैं यहां पर भागती भागती इस की चड़ में फस गई दूसरी गाएं जब घर पहुंचेंगी मेरा मालिक जो है जो हमारा किसान है वो देखेगा कि इतनी आ गएं एक गाँ कहां पर है वो मुझे डूड़ना शुरू करेगा और जब ढूड़ते ढूड़ते डूड़ते ढूड़ते वो मेरी पैड़ को देखेगा मेरे पाऊं की जो निशान देखेगा तो वो मुझे यहां से डूढ लेगा मतलब आपके यहां से जब डूढ लेगा तो वो मुझे नकाल के यहां से ले जाएगा मैं इस बात पर हस रही हूँ कि मेरा तो कोई मालक है मुझे डूढ लेगा और यहां से नकाल के ले जाएगा तुझे कौन निकालेगा तुझे कौन निकालेगा तेरा तो कोई मालक भी नहीं है अपने मालक पे इतना प्राउड है इतना गरूर है उस गाए को कि मेरे पीछे कोई है प्राउड होता है एक अपने आपका जैसे होता है न होँसला बड़ा हो जाता है कि मेरे पीछे कोई है जिसके पीछे कोई नहीं होता उसका कुछ नहीं होता तो इस दुनिया में लोग जो हैं अपनों को छोड़ के आगे भागे जा रहे हैं अपनों को छोड़के दुनिया में अपनी और से तो वो कुछ अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन जो उनके अपने हैं जिन पे एक गाय को प्राउड है कि मुझे वो ले जाएगा लेकिन हम लोग क्या हैं हम लोग अपनी मतलब के लिए हम लोग अपने कुछ मतलब चंद फाइदे के लिए अपनों को छोड़कर भाग रहे हैं जैसे इस देश में क्या हो रहा है जो जिन बच्चों के पास capability है जिन बच्चों के पास education है अच्छी education है तो वो बच्चे इस देश से विदेशों की और भागे जा रहे हैं और यहां पर कौन रह गया जिन लोगों को कुछ नहीं पता मतलब चीदी लेंग्वेंड में पंजाबी में अगर बोलने की बात करें तो मातादा मालक बोल देते हैं पंजाबी में हसे कि कौन रह गया यहां पर अगर तुम लोग सभी चले जाओगे यहां से तो इस देश का क्या होगा भाई तो यह जिन्दगी है यह कहानी यहां पर हमें यह सखाती है अपनों पर प्राउड होना चाहिए अगर आपके अपने हैं तो तो अपनों के साथ प्यार मना कर रखें और जितने भी आपके दोस्त आपके मित्तर आपके कोई रिष्टेदार आपसे नराज भी हो उनसे जाकर एक वार मनाने के कोशिश करो प्यार बन जाएगा तो उमीद करता हूँ यह कहानी आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको यह कहानी में कुछ अच्छा लगा तो इसको शेयर जिरूर करना और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना फेस्बूक पर देख रहे हो तो फेस्बूक को फॉलोग जिरूर करना बहुत बहुत शुकरिया नमस्कार